जैहिन दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे देश के परमभीर चक्र विजयता नायक जदुनाद सिंग के बारे में जो अपने अपार प्रतिभा एब मोहत्वपूर्न युद्ध नीतियों के द्वारा अपने देश को जीत दिलाने में अपना जीवन समर्पित किया ततपस्चात इन्हे मर्नोपरांथ परमीर चक्र से शम्मानित किया गए इनके प्राकरम को जानने से पहले थोरा इनके प्रारंभिक जीवन के बारे में जानना जरूरी हो जाता है सीक का जन्म 20 नौंबर 1916 S.P. को साजहानपूर के खुजरी नामक ग्राम में हुआ था जो बरतमान समय में उत्तर प्रदेश का एक जीला है वे एक किशान बिरवल सिंग राठोर और जमना कवर के पुतर थे वो अच्छा भाई और एक वहन के साथ आठ बचों में तीशरे अस्थान पे थे सिंग ने अपने गाउं के एक अस्थानी स्कूल से चौथिक अक्छा तक की पढ़ाई की लेकिन अपने परिवार के आर्थे के स्थिती ठीक ना होने के कारण वो आगे के सिंग्छा जारी ना रख सके वो अपना आधिकांस बचपन खेत की आसपास क्रिशिक कारे में अपने परिवार की मदद करने में बिताया उन दिनो मनुरंजन के लिए कुस्ती किया करते थे अन्ता अपने गाओं में कुस्ती चैंपियन बन गया उनके चरित्र एवं भलाई के लिए उन्हें हनुमान भक्त बाल ब्रहमचारी उपनाम भी दिया गया यह एक हिंदू देवता हनुमान से जुरा हुआ है जो जीवन भर औव विवाहित थे सिंग ने जीवन भर औव विवाहित रहने का फैसला किया दुत्यवी स्यूध के दोरान सिंग 21 नॉमबर 1941 को फतेगड रेजिमेंट सेंटर के में ब्रिटिस भरतिय सेना में साथवी राजपुत रेजिमेंट में सामिल हुए अपना परसिक्षन पूरा करने के बाद उन्हें बटालियन में तयात किया गया 1942 के अंत में बर्मा अभियान के दोरान बटालियन को आरा कान प्रांथ में तैनाद किया गया था जहां उन्हें जपानियों के खिलाब लराई लरी बटालियन 47 इंफेंट्री विर्गेट का हिस्सा थी जिसे 14 वी इंफेंट्री डीप को सौपा गया इन्होंने 1942 के अंत और 1943 की सुरुवात में मेयू रेंज के आसपास लराई लरी अकीब दुविप पर फिर से कबजा करने के लिए ओप्रेशन के हिस्षा के रुप में मेयू प्राईदुप को डौन वैंग की और बढ़ा दिया अलाकि राजपुतो को दिसंबर 1942 में कोडन नामक गाउं के आसपास रखा गया था लेकिन धीरे धीरे डोन बैंक की और बढ़ना जारी रहा यह वही अस्थान था जहां ग्रनेट का हमला रुख गया था बाद में फरवरी 1943 को पच्चपनवी इंफेंट्री ब्रिगेड को रहात मिली बाद में उन्हें दूसरे भरतिये इंफेंट्री ब्रिगेड में सामिल किया गया और अंड़मान निकवार दुइप समूह की रक्षा का जिम्मा संभाला दूइप पर आंसिक रूप से जपानी सेना का कबजा था जिसे 7 अक्टूबर 1945 को जपानी सेना ने अत्वसर पर कर दिया भारत लोटने के बाद उन्हें नायक पद पर पदोनुत्ती दिया गया अब बात करते हैं उनके जीवन की महत्वपूर्ण एवं आखरी लराई के बारे में छे फरवरे 1948 को तंधार पर नमबर टू धरना पर नायक जदुनात सिंग एक फॉरवर्ड पोस्ट पर पोस्ट की कंभान समाल रहे थे जो दुस्मन के हमले का पूरा खामियाजा भुगत रहा था भारी बाधाओं के खिला मातर 9 लोगों ने छोटी चोकी की खेरावंदी की दुस्मन ने इस चोकी पर खेरावंदी के लिए लगातार हमला सुरू कर दिया पहली लहर के एक उग्र हमले में चोकी तक पहुँच गया सिंग के नेत्रितों के महान प्राकरम और सांदार गुनों का परदर्शन करते हुए छोटे वलों का इस्तेमाल किया दुस्मन पुरी तरह से इस छोटे वलों से ब्रहमित हो गया इस लराई में इनके चार लोग घैल हो गये थे लेकिन सिंग ने एक और हमले का सामना करने के लिए अपने साथी को पुनट गठित कर फिर से अच्छे नित्रितों और गुन को दिखाया लेकिन इस बार दुस्मन संभावना से अधिक शंख्या में आ गया एवं बाकी बचे शारे शैनी घैल हो गये सिंग को भी दहिने हाथ घैल हो गये इनके बाद भी ब्रेन गनर को लगातार बाये हाथ से संचालित रखा इनकी आग इतनी बिनासकारी थी कि कुछ असन ने हार की तरह दिखता लक्ष जीत में बदल गया दुस्मन ने अपना तीसरा और आखरी हमला कम से कम संख्या में किया और इस पोश्ट पर कबज़ा करने के लिए ड्रिट संकल्प किया सिंग अब घाया लराई लरने के लिए अकेले ही तयार होकर इस टेन गन के साथ खरे हो गये लेकिन इस लराई के दोरान दो गोलिया उनके सीर्वर चाती में लगी इस तरह इन्होंने बीरता एवं आत्म बलिदान का सरवच प्राक्रम दिखाया और इसी युद्ध के दोरान 6 फरवरी 1948 को इनकी बीर गती को प्राप्त हुए तद पस्चात उन्हें भारत के सरवच सेन सम्मान परम बीर चकर से सम्मानित किया गया तथा इनके महान बीरता को देखते हुए भारत के कई जगों को इसके नामों पे रखा गया